Hello friends, welcome back to my channel Fun Fusion with Indu. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी और झटपट से घर पर बनने वाली टी टाइम स्नैक रेसिपी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले लेंगे एक पैन या कढ़ाई और इसमें डालेंगे एक कप Chivda poha या फिर फ्लैटन राइस। इसे हम ड्राई रोस्ट करेंगे। रोस्ट करते समय हमें गैस की फ्लेम को लो ही रखना है। इसे हमें लगभग 10 से 15 मिनट तक लगातार चलाते हुए रोस्ट करना है। 10 से 15 मिनट बाद ये अच्छे से सिक जाएंगे और क्रिस्पी हो जाएंगे। ये अच्छे से रोस्ट हुए हैं या नहीं, ये हमें अपने फिंगर की टिप से कुछ इस तरह से मैश करके देखना है। ये अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब इसी कढ़ाई में लेंगे आधा कटोरी makhane. मखानों को भी हमें इसी तरह से लो फ्लेम पर ड्राई रोस्ट करना है। लगभग 10 मिनट बाद इसे भी इसी तरह फिंगर की टिप से तोड़कर देख लेंगे कि makhane रोस्ट हुए हैं या नहीं। इसके बाद कढ़ाई में डालेंगे एक टेबल स्पून कुकिंग oil या देसी घी या जो भी oil आप यूज़ करते हैं। जब oil अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे एक टीस्पून जीरा। जीरा चटकने के बाद एक कटी हरी मिर्च, 10-12 फ्रेश करी पत्ते, एक छोटी कटोरी मूंगफली के दाने। मूंगफली के दाने भी हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए फ्राई करने हैं। इसी टाइम पर इसमें डालेंगे 7 से 8 बादाम। बादाम डालने के थोड़ी देर बाद इसमें ऐड करेंगे 10 से 12 काजू, लंबे बारीक पीसेस में कट किया हुआ ताज़ा नारियल। आप चाहें तो सूखा नारियल भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, एक चौथाई टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून chaat masala, एक टीस्पून नमक। नमक यहाँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब सभी मसालों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे रोस्ट किए हुए makhane और रोस्टेड चिवड़ा।
चिवड़ा और makhane डालने के बाद सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। जब सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं तो लास्ट में डालेंगे एक टीस्पून sugar powder और इसे भी अच्छी तरह आपस में मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए तैयार है झटपट से बहुत ही कम oil में बनने वाला टेस्टी टी टाइम snack. इसे आप किसी एयर टाइट बॉक्स में भरकर एक महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं और कहीं सफ़र पर भी ले जा सकते हैं। आपको ये इजी स्नैक रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और जिस किसी फ्रेंड्स ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन भी प्रेस कर लीजिए, जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आप मुझे Instagram और Facebook पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है।